हेलो, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। तो ये मदर्स डे का व्लॉग है और तन्वी जो है डोसा बनाने की कोशिश कर रही हैं। तो फर्स्ट टाइम ये मेरे लिए डोसा बना रही हैं, मदर्स डे स्पेशल डोसा। तो यहाँ पे देखिए बैटर तैयार कर ली है, तवा रख दिया है और जो है यहाँ पे मसाला भी तैयार कर लिया है। तो ये सारा कुछ तन्वी ने खुद किया है, बस इस चटनी में मैंने फ्राई लगाया है और जो है ये मूंगफली की चटनी है। तो ये सब कुछ तैयार होने के बाद अब ये डोसा बनाएंगी और हम लोगों को खिलाने वाली हैं, मुझे और दादी को। तो बहुत जो है एक्साइटेड थी तन्वी, फर्स्ट टाइम बना रही थी, यूट्यूब से देख देख करके ये बना रही हैं। तो चलिए फाइनली देखिए कैसा बन के तैयार होता है। तो ये सारा आइटम जो है ये इसने खुद तैयार किया है, बस थोड़ा थोड़ा बीच में मेरा हेल्प लिया है। और तो तन्वी खाने की बहुत शौकीन है, उनको रोज़ कुछ न कुछ अलग अलग चाहिए खाने को। कभी कभी मैं बना देती हूँ और जब मैं नहीं बनाती हूँ तो ये खुद भी बना लेती हैं। तो आज इनके दिमाग में आया कि आज मदर्स डे है और संडे है, तो आज जो है मैं डोसा बनाती हूँ, मम्मी ट्राई करूँ। मैंने बोला ठीक है करके देख लो, लेकिन डर बना रहता है ना कि अभी तो बच्ची ही है, कहीं कुछ मतलब जल वल ना जाए या दिक्कत ना हो, तो साथ में मैं लगी रहती हूँ। तो मैं किचन में आ गई थी, जबकि वो कह रही थी कि आप जाओ यहाँ से मैं कर लूँगी, लेकिन फिर भी देखिए ये डोसा कम चीला ज़्यादा लग रहा है, क्योंकि थोड़ा सा बैटर अच्छा नहीं बन पाया था। अभी फर्स्ट टाइम उसने बनाया था, फिर भी उसका प्रयास काफ़ी अच्छा था, टेस्ट तो बहुत अच्छा बना था इसका, और थोड़ा मोटा बन गया था देखिए इस तरह से। और जब मैं हेल्प कर रही थी ना तो बार बार मना कर रही थी कि नहीं ये सिर्फ मैं बनाऊंगी, तुम रहने दो। तो देखिए इसके बाद थोड़ा सा मैंने पहले वाले डोसे में हेल्प किया था इनका, और इसके बाद ये मसाला फैला रही है इस पर, बोली नहीं मैं ही सब कुछ करूँगी, बस ये पहला वाला ख़राब हो रहा है तो इसको ठीक कर दो, इसके बाद मैं ही बनाऊँगी। तो बोल रही थी कि एक बना करके मैं खा लूँगी, उसके बाद सबको दूँगी। तो मैंने बोला ठीक है तुम खा लो पहले, फिर हम लोगों को देना। और लेकिन फिर बनाया तो उसने पहले मुझे ही दिया और उसके बाद खुद खाया था, मतलब मैंने टेस्ट ही किया था, उसके बाद खुद खाया इसने और इसके बाद दादी को दिया था। तो फिर हम लोगों को सबको लास्ट में मैंने बोला कि चलो तुम खा लो अच्छे से, इसके बाद मुझे देना, मेरा अभी मन नहीं है, मैं जा रही हूँ गार्डन में। तो मैं टेरेस पे चली गई थी, फिर इसने सारा बना लिया, तन्मय को दादी को सबको खिला भी दिया, और उसके बाद जो है जब मैं आई ऊपर से तो फिर मुझे दिया। तो ये पहला वाला है, देखिए इस टाइप से बन के तैयार हुआ है। तो तन्वी पहले तो घबरा गई थी कि लग रहा है नहीं बन पाएगा मेरे से, फिर मैंने थोड़ी सी हेल्प की तो बन गया। और बोल रही थी कि मम्मा वैसा तो नहीं बना है जैसा रेस्टोरेंट में मिलता है, लेकिन खा लो। तो फिर मैंने टेस्ट किया, मैंने कहा अच्छा चलो टेस्ट करके देखती हूँ। तो चलिए टेस्ट करके बताती हूँ आपको कि कैसा लग रहा है। और बीच-बीच में मैं इनका ये पहले वाले में हेल्प कर रही हूँ।
वैसे बच्चों के मूड की ही बात होती है, मन में आता है तो बहुत कुछ कर देते हैं और नहीं मन में आएगा तो फिर आप कितना भी कहिए नहीं करते हैं। क्योंकि कभी-कभी अगर मैं कुछ बोलूँ तो उसका मूड नहीं होता है ना, तो बोलती है नहीं मैं नहीं बना पाऊँगी। लेकिन जब उसका मूड है तो फिर वो तुरंत अपना तैयारी करती है और कितनी भी मेहनत लगती है ना बना लेती है। लेकिन जो है बनाने के बाद फिर बोलती है कि मम्मा खाना बनाना बहुत बड़ा टास्क है। और यहाँ पे देखिए चटनी, और ये मैं थोड़ा सा जो है टेस्ट कर रही हूँ पहला वाला जो है, तो ये वाला ही मैं और तन्वी मिलके थोड़ा थोड़ा टेस्ट किए थे। उसके बाद फिर मैं टेरेस पे चली गई थी, फिर दादी आ गई थी तो वो साथ में इसके खड़ी थी, देख रही थी कि कैसे बना रही है। तो ये सेकेंड वाला इसका अच्छा बना था तो खूब खुश हो रही थी कि हाँ अब मैं बना लूँगी। तो मैंने टेस्ट किया तो टेस्ट वाकई बहुत अच्छा बनाया था इसने। और जो मसाला बनाया था ना आलू वगैरह डाल के, वो बहुत टेस्टी बनाया था एकदम, मतलब जैसे समोसे का होता है ना उस टाइप से बनाया था। तो बना लेती हैं सब कुछ, अच्छा लगता है इनके हाथ का। और देखिए खुद भी खाने के लिए तैयार हो रही है। मैं डांट भी रही हूँ कि ऐसे नहीं खाते हैं, दादी देखेंगी तो वो नहीं खाएंगी, तो बोला नहीं हाथ धुल लेंगे ना उसके बाद खाएं बनाएंगे। फिर हाथ वाथ धुल करके और फिर जो है बना रही हैं। और मैं अब जाऊंगी टेरेस पे, मैंने बोल दिया था कि अब जो है तुम बनाना। तो देखिए आ गई मैं नीचे, थोड़ा बहुत काम ऊपर किया गार्डन में और अभी पानी देना बाकी था तो फिर मैं नीचे आ गई थी तो मुझे बना के दिया। और उधर तन्मय भी खा रहे हैं टीवी देखते देखते, तो हम लोग भी खा पी लेंगे। इसके बाद जो है हम लोग जाएंगे फिर से टेरेस पे। थोड़ा सा जब शाम हो जाती है ना तो पानी देते हैं। तो देखिए तन्मय भी यहाँ बैठ कर के खा रहे हैं और टीवी भी चल रही है साथ में। तो बस इसी तरह से मदर्स डे हमने सेलिब्रेट किया। और केक वगैरह ना तो खाते खाते मन ऊब जाता है, तो बोल रही थी पापा से कि पापा मदर्स डे है, दादी के लिए केक नहीं आएगा। तो फिर दादी तो खाती नहीं है और मैंने भी मना कर दिया कि नहीं केक नहीं मंगाओ, केक मन नहीं हो रहा है खाने का, क्योंकि पता नहीं क्यों हर ओकेज़न पे जब केक आ जाता है ना तो बिल्कुल अब मन नहीं हो रहा है केक खाने का। और फिर ऊपर आ गए थे तो यहाँ भी दोनों बच्चे साथ में आए और बोले कि आज हम लोग गार्डन में पानी देंगे और मम्मी तुम बैठ जाओ। तो मैं बैठी थी तो इन लोगों को रिकॉर्ड कर रही थी और ये लोग दोनों लोग जो है इस बार पानी डाल रहे थे। मैंने सोचा रोज़ ही मदर्स डे होता तो बच्चे रोज़ ही हेल्प करते, लेकिन ऐसा कहाँ होता है। दोनों मुस्कुरा रहे थे जब मैंने ये बात बोला था कि हाँ आपको तो अच्छा है लेकिन हम लोगों का क्या होगा।
भगवान करे रोज मदर्स डे हो।
तो इस तरह से टेरेस पे आके पानी वगैरह दिया इन लोगों ने, काफ़ी हेल्प किया। काश ये लोग रोज़ करते, बट बच्चों को टाइम भी नहीं मिलता है क्योंकि पढ़ाई है, फिर ट्यूशन है और मूड भी है इन लोगों का।
रोज मदर्स डे हो ना तो आप लोग रोज
बच्चे तो मूडी होते ही हैं, मन में आया तो करेंगे, नहीं मन में आया तो आप कुछ भी कर लीजिए, नहीं करते हैं। तो चलिए कम से कम ये तो है दिमाग में कि हाँ आज मदर्स डे है तो दादी की मम्मी की हेल्प करनी है, और इतना भी सीखते रहेंगे बच्चे तो आगे चल कर के ठीक ही होंगे, बाकी तो सब देखा जाएगा क्या होता है।
रोज मदर्स डे हो हेल्प कराएँगे रोज। नहीं तो ज़्यादातर मैं अकेले आती हूँ पानी डालने।
इस तरह से पानी वगैरह देने के बाद फिर हम लोग नीचे आ गए थे। तो होप ये छोटा सा व्लॉग आप लोगों को पसंद आया होगा। व्लॉग पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करिए, लाइक नहीं करते आप लोग। और अगर नए हैं चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और यहाँ देखिए मैं यहाँ पे मस्ती आज कर रही हूँ, नहीं तो एक से डेढ़ घंटे लगते हैं यहाँ टेरेस पे पानी देने में इस समय गर्मियों में।
मदर्स डे एंजॉय कर रही हूँ आज।
और कभी कभी ये अकेले आकर के देते हैं कभी कभी मैं अकेले आ जाती हूँ, देती हूँ, बच्चे नहीं लगते हैं। लेकिन आज दोनों लोग देखिए लगे हुए हैं। तो फिर मिलते हैं। Thank you.